राम राम। आज हम श्रीमद् भगवत गीता के अध्याय दो सांख्य योग का श्लोक उनसठ संस्कृत उच्चारण और हिंदी अर्थ सहित समझेंगे। पहला चरण विषया, षटकोण में अ मिक्स किया है, विषया विनी दोनों मात्रा छोटी है, व पूरी के साथ आधा र वर, त के साथ आधा न तन ते, तन ते। पहला चरण रिपीट, विषया विनिवर्तन्ते। दूसरा चरण नीरा, नी की मात्रा छोटी है, नीरा, हा र पूरा र में अ मिक्स करेंगे, हार, आधे स के साथ य पूरा स्य, हारस्य, निराहारस्य, श्य नहीं करना है, स संतों वाला है। देही ही की मात्रा छोटी, देही न, न में अ मिक्स करेंगे, न में अ की मात्रा तो विसर्ग को पढ़ेंगे ह, देही नः। सेकंड चरण रिपीट, निराहारस्य देहिनः। पहला और दूसरा चरण रिपीट, विषया विनिवर्तन्ते निराहारस्य देहिनः। तीसरा चरण रस, दोनों अक्षर पूरे, दोनों में अ मिक्स करेंगे, रस व पूरा व में अ मिक्स करते हुए ज के ऊपर जो आधा र है उसको व के साथ करेंगे, वर ज। शब्द पूरा आने के बाद ज पे अनुस्वार आधा म, वर्जम, र में अ मिक्स करना है रसो, सो के बाद में अवग्रह, आपको सो की मात्रा को लंबा खींचते हुए आगे वाला शब्द पढ़ना है, रसो, आधे प के साथ य पूरा प्य और आधे स के साथ य पूरा स्य, रसोप्यस्य। तीसरा चरण रिपीट, रसवर्जम रसोप्यस्य। चौथा चरण पर, दोनों अक्षर पूरे, दोनों में अ मिक्स करेंगे, पर शब्द पुराने के बाद र पे अनुस्वार आधा म परम, द्रि, द्रि का अर्थ हुआ द आधा और नीचे री से ऋषि की मात्रा, D H E D H R I, ध्री, द्री के बाद में आधा श, दृष्ट्वा, ट आधा है और वा, दृष्ट्वा, नी व, व के बाद में त के ऊपर जो आधार है उसको व के साथ करेंगे निवर, त में अ मिक्स करना है, निवर्तते। चौथा चरण रिपीट, परम दृष्ट्वा निवर्तते। तीसरा और चौथा चरण साथ में, रसवर्जम रसोप्यस्य परम दृष्ट्वा निवर्तते। पूरे श्लोक का उच्चारण एक साथ, विषया विनिवर्तन्ते निराहारस्य देहिनः रसवर्जम रसोप्यस्य परम दृष्ट्वा निवर्तते। एक बार फिर से, विषया विनिवर्तन्ते निराहारस्य देहिनः रसवर्जम रसोप्यस्य परम दृष्ट्वा निवर्तते। श्लोक का अर्थ सुनते हैं।
इसे पिछले श्लोक में हमने सुना था कि स्थित प्रज्ञ किस तरह से बैठता है, जिसमें भगवान ने अर्जुन को उत्तर देते हुए कहा कि जिस प्रकार कछुआ अपने अंगों को सब प्रकार से समेट लेता है, उसी प्रकार एक कर्म योगी इंद्रियों के विषयों से इंद्रियों को पूरी तरह से हटा लेता है, तब उसकी बुद्धि स्थिर हो जाती है। अब भगवान बोल रहे हैं कि केवल इंद्रियों का विषयों से हट जाना ही स्थित प्रज्ञ का लक्षण नहीं है। इस बात को और अच्छे से इस श्लोक में डिफाइन करेंगे। क्या बोला भगवान ने कि पहले श्लोक में तो बोला था कि इंद्रियों के विषयों से इंद्रियों को हटा लेने वाले की बुद्धि स्थिर हो जाती है, लेकिन पूरी तरह से स्थिर क्यों नहीं बोला? इस श्लोक में क्यों बता रहे हैं, देखते हैं। पहले शब्दों के अर्थ सुनते हैं, फिर उसके बाद में अर्थ, पूरे अर्थ को एक्सप्लेन करेंगे। विषया विषय तो विनिवर्तन्ते निवृत्त हो जाते, निराहारस्य यानी निराहारी, यहाँ पर इंद्रियों को विषयों से हटाने वालों के लिए निराहारी शब्द का प्रयोग किया। वैसे निर्धन आहार, आहार यानी होता है भोजन, मतलब जो भोजन नहीं करने वाला उसको निराहारी कहते हैं। लेकिन यहाँ पर जो इंद्रियों को विषयों से हटाने वाला उसके लिए निराहारी शब्द का प्रयोग हुआ है। देहिनः, जिन्होंने देह धारण कर रखा है, मतलब मनुष्य के, रसवर्जम यानी रस निवृत्त नहीं होता। रसोप्यस्य, इससे तीन शब्द बनेंगे, रस धन अपि धन अस्य। रस यानी रस, अपि यानी भी, अस्य यानी इस स्थित प्रज्ञ मनुष्य का, परम परमात्म तत्व का दृष्टवा अनुभव होने से निवर्तते निवृत्त हो जाता है, मतलब उसकी संसार में रस बुद्धि नहीं रहती। पूरा अर्थ क्या निकला? निराहारी अर्थात इंद्रियों को विषयों से हटाने वाले मनुष्य के विषय तो निवृत्त हो जाते हैं पर रस निवृत्त नहीं होता। परमात्म तत्व का अनुभव होने से इस स्थित प्रज्ञ मनुष्य का रस भी निवृत्त हो जाता है, मतलब उसकी संसार में रस बुद्धि नहीं रहती है। ये तो शब्दों के अनुसार अर्थ देखा। अब इस शब्द के अर्थ को थोड़ा सा सरल तरीके से समझेंगे। हमने पिछले श्लोक में सुना था कि जो इंद्रियों के विषयों से इंद्रियों को हटा लेता है उसकी बुद्धि स्थिर हो जाती है, ठीक उसी तरह जिस प्रकार कछुआ अपने अंगों को समेट लेता है, मतलब इंद्रियों के विषयों से अपने मोह को दूर कर लेना ही बुद्धि स्थिर होने का एकमात्र हेतु है। लेकिन अभी भगवान बोल रहे हैं कि जब आप इंद्रियों को विषयों से हटा लेते हो तो वो विषय से तो आप दूर हो जाते हो, लेकिन कहीं ना कहीं भीतर उसके भोग की, उसके रस की प्रवृत्ति हमारे अंदर बनी रहती है, वो रस निवृत्त नहीं होता है। रस होता क्या है? रस आप मतलब इस संसार के जो तुच्छ भोग है उनका महत्व, हम उनकी महत्व मानते हैं, उनकी सत्ता मानते हैं। इसके कारण हमारे मन में उन भोगों के प्रति एक खिंचाव बना रहता है, प्रियता बनी रहती है, हमें वो अच्छे लगते हैं, जिसको ही हम रस कहते हैं। मतलब आपने समझो आप आज व्रत कर रखे हो, आपने अपनी इंद्रियों को विषयों से तो हटा लिया कि आज मुझे भोजन नहीं करना है, तो आपके सामने अगर आपकी बहुत सारी बहुत बड़ी फेवरेट चीज़ है, लेकिन वो सामने आने पर भी आपके मन में तो ये बात है कि आपने अपनी इंद्रियों को विषयों से निवृत्त कर लिया है। क्यों? क्योंकि आज आपका व्रत है। ऐसा भाव बनते ही आपने अपनी क्रियाओं को अपने भाव के अनुसार कर लिया और इंद्रियों को विषयों से रोक दिया, मतलब भोजन करने से आप रुक गए। तो इस तरह से विषय से तो आप निवृत्त हो गए, लेकिन कहीं ना कहीं भीतर इस प्रकार का भाव बना रहता है कि घेवर है, लड्डू है, अच्छे तो लगते हैं पर आज व्रत है, कल हम इसको कर लेंगे। तो इस तरह से हमने उसका सत्ता, उसके महत्व को, उसकी मिठास को, उसकी प्रियता को अपने भीतर बैठा रखा है। तभी तो विषय से निवृत्त होने के बाद में भी वो उसका खिंचाव हमसे दूर नहीं हुआ, वो रस प्रवृत्ति हमारे अंदर बनी रही। तो इस तरह से अपने इंद्रियों को विषयों से तो हटा लिया, लेकिन भीतर ही भीतर उसको प्रियता मानने के कारण, उसकी मिठास, उसकी सत्ता, उसका महत्व मानने के कारण हमारे भीतर से उसकी रस प्रवृत्ति निवृत्त नहीं हुई है, हटी नहीं है। इसी कारण ऐसा मनुष्य पूरी तरह से अपनी बुद्धि को स्थिर नहीं कर सकता है, क्योंकि उसके भीतर ही भीतर उसके अंतःकरण में उन विषयों के प्रति महत्व छुपा हुआ है। लेकिन जो परमात्मा तत्व का अनुभव कर लेता है, जो ये मान लेता है कि ये संसार के रस केवल और केवल, आप जब उस रस को भोग लेते हो, जैसे आपने कोई भी आपकी पसंद की चीज़ खा ली, उसके बाद में वो क्षुधा शांत होने के बाद में आपको उसका कोई महत्व नहीं रहता, और थोड़ी सी ज़्यादा खाने के बाद में आपको उस चीज़ से थोड़ी सी घृणा होने लगती है कि नहीं, अब नहीं मैं खा सकती। तो इस तरह से उस रस को केवल, उस रस का इतना सा महत्व केवल हमारा उसके प्रति खिंचाव है, वो हमारे पास हर समय टिक कर रहने वाली नहीं है। लेकिन जब आप परमात्मा, परमात्मा तत्व के सुख का अनुभव कर लेते हैं, जो अलौकिक रस है उसका अनुभव कर लेते हैं, तो फिर इंद्रियां विषयों से निवृत्त होने के साथ-साथ वहाँ हमारे भीतर उसके प्रति किसी भी प्रकार का कोई खिंचाव, कोई प्रियता भी शेष नहीं रहती है। वहाँ पर रस निवृत्त हो जाता है। और जब संसार की रस बुद्धि निवृत्त हो जाती है तो स्वतः ही हम अपने स्वरूप, अपने परमात्मा तत्व में स्थित हो जाते हैं, और वहाँ अनुभव होने, वहाँ परमात्मा तत्व में स्थित होने पर हम अलौकिक रस का अनुभव करते हैं और इन तुच्छ भोगों में फंसकर हम अपनी बुद्धि को विचलित नहीं करते हैं। तो इस तरह स्थिर बुद्धि मनुष्य के लिए क्या ज़रूरी है कि इंद्रियों को विषयों से निवृत्त करने के साथ साथ रस को निवृत्त करना भी ज़रूरी है। उन भोगों के प्रति खिंचाव, उनकी सत्ता, उनके महत्व को भी नष्ट करना ज़रूरी है। अविनाशी सहज सुख राशि ही नाथ है मेरे नाथ, मैं आपकी शरण में हूँ, आप कृपा करें, मैं आपको भूलूँ नहीं। नारायण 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 नारायण।